दोस्तो नाराइन नाराइन करने वाली नारजजी को एविवाइत रहने का सराप मिला था पुरानों और सास्त्रों के अनुसार देव लोग को दूद कहे जाने वाली देव इसी नारजजी बर्माची के साख मानस पुत्रों में से एक है बगवान विश्णू के अनिन्य भक्त में से एक नारची एक लोग से दूसरे लोग की प्रिक्रिमा करते हुए सुचनाओं का अर्दान परदान करते हैं नमस्कार दोस्तो आप कैसे हैं मैं आपका दोस्त राज गोड वासुदे दर्स्तन में आपका एक बार फिर्श से स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेके आए हैं जिसके बारे में सायद आपको भी पता नहीं होगा जी हाँ दोस्तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं नारद मुनी जी को ऐ विवायत रहने का सरा किस ने दिया और क्यों इस वीडियो को अन तक बिना स्किप किये पूरा देखें आज हम आपको बता रहे हैं वैसे तो नारद मुनी को कई बार प्रेम हुआ पर फिर भी किसी से भी नहीं हुई उनकी सादी इसका कारण था उनके पिता दुआर ऐ विवायत कोने का सराप मिला था आईए जानते हैं ऐसा क्या हुआ कि बर्माजी ने दिया नारद जी को ऐ विवायत रहने का सराप ब्रह्म बैतन पुरान ब्रह्म खंड में एक कहानी का लेक बिलता है जिसमें नारद को उनके पिता बर्माजी से आजिवन ऐ विवायत रहने का सराप मिला था दोस्तो इस कहानी के अनुसा जब भगवान बर्मा जी स्रिष्टी का निर्मान कर रहे थे तो उनके चार पुत्र हुए वो तपस्या पे निकल गए इसके बाद बारी आई नारत मुनी जी की नारत सुभाव से चंचल थे नारत उनी ने बर्माजी से कहा कि तुम स्विष्टी क्लचना में मेरा सयोग करो और विवाह कर लो उन्होंने अपने पिता को मना कर दिया अपनी अवहिलना सुनकर बर्माजी बहुत क्रोधित हुए उन्होंने नारत को आज जीवन ऐ विवायत रहने का स्राप देते हुए कहा तुम जीवन में कई बार प्रेम कास अनभव करोगे लेकिन तुम चाकर भी कभी विवाहे नहीं कर पाऊंगे तुम अपनी जिमेदारियों से भागते हो इसलिए तुमें पूरी दुनिया में केवल भाग दोड ही करनी पड़ेगी इस तरह नारत जी को स्राप मिल गया और वो युगो युगो तक एक लोग से दूसरे लोग में विचरन करते रहे साथ ही हम आपको एक दूसरे स्राप के बारे में भी बता रहे हैं जिसकी वज़े से नारत जी को हमेशा इदर उदर बढ़ते रहना पड़ता है कहते हैं राजा दक्स की पतनी आसक्ती के दस हजार पुत्रों को जनम दिया था सबी पुत्रों को नारत जी ने मौक्स का फाट पढ़ा दिया जिससे उनका मन मोह माया से डूर हो गया फिर दक्स ने पंच जनी से विवाह किया और उनके एक हजार पुत्र हुए इन पुत्रों को भी नारत जी ने मोह माया से दूर रखना सिखा दिया इस पास से क्रोधित होकर दक्स ने नारत जी को स्राप दे दिया कि वे हमेशा इदर उदर बढ़ते रहेंगे दोस्तों यह चांकारी कैसी लगी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट करें और लाइक करें ताकि ऐसी नई वीडियो आप तक मिलती रही